Everyone, welcome to our channel study with rajasahab. आज हम किशनगढ़ शैली के क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे। पहला क्वेश्चन देखते हैं, किशनगढ़ शैली किस राज्य से संबंधित है? आपको ऑप्शन दिए गए हैं उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान और ऑप्शन डी है जयपुर। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राजस्थान। किशनगढ़ चित्र शैली का संबंध जो है वो राजस्थान राज्य से है। जोधपुर के राजा महाराजा उदय सिंह के आठवें पुत्र जो थे उनका नाम किशन सिंह था और इन्हीं के नाम पर आवंटित जो जागीर थी उसको किशनगढ़ नाम से विकसित किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? आपको ऑप्शन दिया गया है निहाल चंद, मंसूर, दसवंत और गोवर्धन दास। तो ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। निहाल चंद जो थे वो किशनगढ़ शैली के प्रसिद्ध चित्रकार चित्रकार थे। मोरध्वज निहाल चंद जो है वो राजा सावंत सिंह के दरबारी चित्रकार भी थे। निहाल चंद के बारे में आपको ये भी चीज़ भी याद रखना है कि निहाल चंद चंद जी के द्वारा जो चित्रित बनी ठनी के चित्र हैं उसको भारतीय मोनालिसा की संज्ञा दी जाती है। बनी ठनी से भी रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए आपको याद रखना है कि ये निहाल चंद जी के द्वारा चित्रित किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, किशनगढ़ के लघु चित्र शैली की स्थापना करने वाले थे कौन, किसने किया था हमको ये बताना है। तो ऑप्शन आपको दिया गया है राजा किशन सिंह ने, सवाई जय सिंह ने, मान सिंह तोमर ने और ऑप्शन डी दिया है सावंत सिंह ने। तो आपका ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किशनगढ़ की जो लघु चित्र शैली है उसकी स्थापना सावंत सिंह ने किया था। अगर हम सावंत सिंह की बात करें तो इनका ना, उपनाम जो है वो नागरी दास था। सावंत सिंह कवि और कलामर्ग तथा स्वयं में एक चित्रकार भी थे। सावंत सिंह की कविताओं का आधार बनाकर, उनकी जो कविताएं थी उनको आधार बनाकर उनकी पत्नी बनी ठनी के रूप में सौंदर्य को उनके दरबारी चित्रकार निहाल चंद ने चित्रित किया था, जो किशनगढ़ राजस्थानी शैली का उत्कृष्ट स्वरूप माना जाता है। साथ ही आपको ये भी याद रखना है कि निहाल चंद ने बनी ठनी का चित्रण अपनी आराध्य देवी राधा जी के रूप में किया था। ठीक है, किस देवी के रूप में अगर पूछा जाएगा तो आपको याद रखना है कि राधा देवी के रूप में। साथ ही साथ इसका इतिहास क्या हो गया, सावंत सिंह के कविताओं को आधार आधार मानकर उनकी जो पत्नी थी उनका बनी ठनी के रूप में उनके सौंदर्य को उनके जो दरबारी चित्रकार हुआ करते थे निहाल चंद, उन्होंने चित्रित किया था।
नेक्स्ट देखते हैं, किशनगढ़ के कवि कलाकार कलाम मर्ग शासक था, उसका नाम बताना है आपको। अभी हमने इसके बारे में चर्चा किया है, मान सिंह, सावंत सिंह, संसार चंद और हरि सिंह। तो आपका ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सावंत सिंह। नेक्स्ट देखते हैं, बनी ठनी का चित्र किस स्कूल से संबंधित है? मांडू, चंबा, कांगड़ या किशनगढ़। तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? Option D Kishangarh. नेक्स्ट देखते हैं, बनी ठनी किस शैली का चित्र है? आपको शैली का नाम बताना है। ऑप्शन दिए गए हैं वास शैली, लोक शैली, लघु चित्र शैली और ऑप्शन डी है फ्रेस्को शैली। तो आपका ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अभी हमने पढ़ा कि बनी ठनी जो है वो लघु चित्र शैली के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बनी बनी ठनी पेंटिंग किसका प्रतिरूप है? आपको ऑप्शन दिया गया है राधा का, सीता का, श्रृंगारमग्न युवती का और ऑप्शन डी है रा सॉरी आपको ऑप्शन दिया गया है सीता का, पार्वती का, ऑप्शन सी है राधा और ऑप्शन डी है नायिका। तो यहाँ पे ऑप्शन सी राधा जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, किस मुगल कालीन चित्रकार को पूर्व का राफेल की संज्ञा दी है? तो ये क्वेश्चन की अगर आप बात करें तो यहाँ से हम मुगल चित्रकला के ओर पहुँच रहे हैं, ठीक है। तो मुगल चित्रकला के अंतर्गत हम क्या-क्या देखेंगे? अकबर, जहांगीर और शाहजहां, इन तीनों के समय जो कलाएं थी उनके बारे में क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। तो यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन दिख रहा है, किस मुगल कालीन चित्रकार को पूर्व का राफेल संज्ञा दी गई है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं अब्दुल सम्मद, दसवंत, भेजाद और ऑप्शन डी है मंसूर। तो ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ईरानी फारसी मुगल कालीन जो चित्रकार थे बेहजाद, उनको पूर्व का राइफल कहा जाता था। बेहजाद जो थे वो ईरानी शैली के अपने समय के सबसे उत्तम चित्रकार थे। नेक्स्ट देखते हैं, अबुल हसन के पिता का नाम था। आपको ऑप्शन दिया गया है बसावन, अकारिजा, मनोहर और ऑप्शन डी दिया गया है मंसूर। तो आपका ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अकारिजा। अबुल हसन के पिता का नाम अकारिजा था, वह हेरात का निवासी था। अबुल हसन को जहांगीर ने नारिद अजजमा की उपाधि से सम्मानित किया था। आपको यह भी याद रखना है कि उसको क्या चीज़ से सम्मानित किया गया था, तो उसका सम्मान किया गया था नादिर अजजमा की उपाधि से।
नेक्स्ट देखते हैं, दिल्ली का लाल किला किसके पुत्र द्वारा बनवाया गया था? ऑप्शन दिया गया है अकबर, औरंगजेब, हुमायूं और जहांगीर। तो ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। जहांगीर के पुत्र शाहजहां ने दिल्ली में अपने नाम पर शाहजहां ना शाहजहानाबाद नामक एक नगर की स्थापना की थी। वहाँ अनेक सुंदर और वैभवपूर्ण भवनों का निर्माण किया गया था और उसे सुसज्जित करने का प्रयास किया गया था। शाहजहानाबाद की अगर हम बात करें तो यहाँ के भवनों में मुख्य जो था वो लाल किला था। लाल किला यहाँ का प्रमुख भवन था। तो यहाँ पे आपको पूछा गया है दिल्ली का लाल किला किसके पुत्र द्वारा बनवाया गया था, तो आपको याद रखना है कि जहांगीर के पुत्र जो शाहजहां थे उनके द्वारा बनवाया गया था। किसके पुत्र पूछा है इसलिए आपका राइट आंसर हो जाएगा जहांगीर। अगर आपको सिर्फ ये पूछा जाए था कि किसने बनवाया था तो आपको याद रखना है कि उस कंडीशन में आप क्या बोलेंगे, शाहजहां ने। नेक्स्ट देखते हैं, हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया था? ऑप्शन आपको दिया गया है अकबर, बाबर, जहांगीर और ऑप्शन डी है शाहजहां। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अकबर। हुमायूं का मकबरा जो है वो दिल्ली में स्थित है, जो हुमायूं के पत्नी के संरक्षण में निर्मित हुआ था तथा मीरक मिर्जा गियास के द्वारा इसका डिजाइन किया गया था। यह मकबरा जो है वो भारतीय फारसी वास्तुकला कला की शैली का उत्कृष्ट उदाहरण है। नेक्स्ट देखते हैं, आईने अकबरी के रचयिता कौन थे? हमको रचयिता का नाम बताना है। ऑप्शन दिया गया है केशव, अकबर, अबुल फजल और ऑप्शन डी है दसवंत। तो ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। आईने अकबरी जो है वो अकबर के दरबारी अबुल फजल द्वारा रचित अकबरनामा का ही एक भाग है। अकबरनामा जो है वो तीन भाग में है, आपको याद रखना है, जिसमें से तीसरे भाग को हम आईने अकबरी कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, आईने अकबरी पुस्तक के लेखक कौन थे? केशव, जगन्नाथ, दसवंत और ऑप्शन डी है अबुल फजल। तो जैसा कि अभी हमने उसके बारे में ही चर्चा किया तो इसका राइट आंसर होगा option C, sorry option D Abul Fazl. Next question देखते हैं, आईने अकबरी का मुख्य चित्रकार कौन था? ऑप्शन दिए गए हैं आपको केसुदास, अबुल फजल, शमशाद और ऑप्शन डी है मोताराम। तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? Option B Abul Fazl.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अकबर के किस राज्य पर अपनी विजय के स्मारक के रूप में बुलंद दरवाजा बनाया था? गुजरात में, बंगाल में, उड़ीसा ने में या ऑप्शन डी दिया गया है आपको दिल्ली में। तो ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा गुजरात। अकबर ने गुजरात विजय, गुजरात विजय कब हुआ था? 1572 से 73 ईस्वी में। उसके उपरांत 1601 ईस्वी में, अपने जीत के उपरांत 1601 ईस्वी में फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा का निर्माण कराया था। इसकी ऊंचाई की अगर हम बात करें तो 134 फीट है और यह 42 फीट ऊंचे चबूतरे पर स्थित है। यह फतेहपुर सीकरी की जामा मस्जिद के जो दक्षिण दीवार है उसमें निर्मित किया गया है तथा यह भारत का सबसे ऊंचा और वैभवशाली प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं बुलंद दरवाजा की ऊंचाई 150 फीट, 234 फीट, 134 और 124। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 134 फीट। नेक्स्ट देखते हैं मुगल शैली की उत्पत्ति किन दो शैलियों से सम, के सम्मिलन से हुई है? बंगाली और पहाड़ी, कांगड़ा और दक्षिणी, राजस्थानी और ईरानी और ऑप्शन डी है ईरानी और बंगाली। तो ऑप्शन डी सी जो है इसका राइट आंसर होगा राजस्थानी और ईरानी। मुगल शैली जो है वो भारतीय, राजस्थानी और पारसियन ईरानी शैली के सम्मिश्रण से उत्पन्न हुआ है। राजस्थानी शैली को हिंदू शैली भी कहते हैं। चूँकि मुगल का प्रभाव जो है वो सबसे पहले उत्तरी भारत के क्षेत्र में हुआ था, जहाँ पर पहले से ही राजस्थानी चित्रकला का प्रचलन जो है वो चलता आ रहा था और मुगलों ने ईरानी शैली के चित्रकला को पहले से प्रशस्य दिया था। तो ऐसे में क्या कह सकते हैं हम, इन दोनों शैलियों के मिश्रण को ही हम इंडो पार्सियन शैली आगे चलकर क्या कहलाई, मुगल शैली के रूप में विकसित हुई। नेक्स्ट देखते हैं किन दो शैलियों के समन्वय से मुगल शैली का आरंभ हुआ। ऑप्शन आपको दिया गया है हिंदू और ईरानी, मुस्लिम और चीनी, फारसी और हिंदू उत्तर, और ऑप्शन डी आपको दिया गया है इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए हिंदू और ईरानी, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया था। राजस्थानी शैली जो है उसको हम हिंदू शैली कहते हैं और पारसियन मतलब ईरानी शैली के सम्मिश्रण से जो है वो मुगल शैली की उत्पत्ति हुई थी। नेक्स्ट देखते हैं मुगल चित्रकला दो शैलियों के सम्मिश्रण से बनी है। इस टाइप से भी आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ऑप्शन में आपको दो दो शैलियों का नाम दिया गया रहेगा, तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी भारतीय पारसियन शैली।
नेक्स्ट देखते हैं, मुगल काल का स्वर्ण युग था। अकबर का समय, जहांगीर का समय, बाबर का समय या फिर शाहजहां का समय। तो ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां। इनका कार्यकाल था आपका सोलह सौ सत्ताईस से लेके सोलह सौ छप्पन ईस्वी, ये जो है इनका कार्यकाल था। इसने लगभग तीस वर्षों तक के शासन किया था। उसका यह शासन मुगल इतिहास में विशेष महत्व रखता है। उस समय मुगल साम्राज्य अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंच गया था। साम्राज्य की विशालता, सुदृढ़ता, आर्थिक संपन्नता और सांस्कृतिक वैभव को देखते हुए, ये सब चीज़ों को देखते हुए कई इतिहासकार जो थे उन्होंने इस काल को मुगल इतिहास का स्वर्ण युग का संज्ञा दिया था। नेक्स्ट देखते हैं, मुगल चित्रकला। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है, स्थिर चित्रण प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। किसमें देखने को मिलता है हमको ये बताना है। तो स्थिर चित्रण की यहाँ पे बात की जा रही है। आप सबसे पहले ऑप्शन देख लीजिए कि इसमें क्या-क्या आपको पूछा गया है। बंगाल शैली में, मुगल शैली में, अजंता शैली में और पाश्चात्य शैली, पाश्चात्य शैली में। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मुगल शैली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने चित्रकला को प्रोत्साहित किया था? कि जो आपको शासक के नाम दिए गए हैं उसमें आपको बताना है कि किसने जो है वो चित्रकला को प्रोत्साहित किया था। अकबर ने, औरंगजेब ने, जहांगीर ने और ऑप्शन डी है शाहजहां ने। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी जहांगीर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुगल चित्रकला विकसित हुई बाबर के समय में, अकबर के समय में, औरंगजेब के समय में और ऑप्शन डी दिया है हुमायूं के समय में। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मुगल चित्रकला जो विकसित हुई थी वो अकबर के समय में। मुगल शैली की नींव किसने रखी थी? ऑप्शन आपको दिए गए हैं यहाँ पे, बाबर ने, हुमायूं ने, अकबर ने और ऑप्शन डी है जहांगीर ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हुमायूं ने। ये कुछ पच्चीस क्वेश्चन थे जिसकी हमने प्रैक्टिस की है। आगे सेशन में हम और कुछ क्वेश्चंस होंगे शैलियों के बारे में जिसके बारे में हम प्रैक्टिस करेंगे। आप सब हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।